हे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो लीजिए, आज मैं आपको मशीन को किस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपकी मशीन इस तरीके से अटकने लगे, देख सकते हैं आप कैसे रुक रुक कर चल रही है, तो इसी को आज हम सही करेंगे और बहुत आसान तरीके से मैं आपको सही करना बताऊंगी। तो इसमें क्या दिक्कत है, सबसे पहले तो इन पार्ट्स को हम चेक कर लेंगे और ये देखेंगे इसका पहले तो सिटल हमने निकाल ली है और उसके बाद ये हम इधर उंगली डाल करके चेक कर सकते हैं, इधर थोड़ा धूल मिट्टी या कोई धागा फंसा हो तो इसको चेक करेंगे। तो देख सकते हैं काफ़ी इसमें एक तरह से बहुत कचरा हो चुका है। तो इस पहले तो हम इसके पार्ट को खोल लेते हैं स्क्रू ड्राइवर से और ये देख लीजिए किस तरीके से इसके पार्ट खोले जाते हैं और किस तरीके से लगाए जाते हैं। पूरा प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताया गया, तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो आपको 200, 250 या 500 रुपये देने की ज़रूरत नहीं है रिपेयर के लिए, आप अपने घर पर ही सही कर पाएंगे। तो ये देख लीजिए किस तरीके से मैं इसको खोल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये आपकी मशीन आप देख सकते हैं, इसको आपको नज़दीक से दिखाती हूँ कितना कचरा, कितनी गंदगी इसमें जमा हो चुकी है। इस वजह से ये अटक अटक कर चल रही होगी। मैं आपको अभी ये दिखा दे रही हूँ, थोड़े पार्ट्स इसके साफ़ कर दूँगी, उसके बाद हम चला करके देखेंगे। और पहले तो मैं एक साफ़ कपड़ा ले करके ये सारे पार्ट्स को अच्छे से पोंछ दूंगी ताकि सारी गंदगी, सारी डस्ट इसमें निकल जाए। और ये देख लीजिए, आप देख सकते हैं कितनी डस्ट है इसमें, कितनी गंदगी भरी पड़ी है। तो सारे पार्ट्स को अच्छे से कपड़े की सहायता से साफ़ कर देंगे। और ये देख लीजिए फ्रेंड्स, ये निकाल करके हम अच्छे से साफ़ करेंगे। ये पता है जो डस्ट वगैरह इसमें हो जाती है, अगर इसमें धूल मिट्टी थोड़ी बहुत भी चली जाती है तो इस वजह से हमारी मशीन अच्छे से काम नहीं करती है, या तो धागा टूटने लगता है इसका, या फिर मतलब ये छोड़ छोड़ कर धागा देने लगती है। ये समस्या हो जाती है मशीन में। और इसी के लिए हम मार्केट में जाते हैं और रिपेयर कराते हैं मशीन को, तो आराम से तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ ऐसे रुपए चार्ज करते हैं।
लेकिन अब से आपको इतने रुपए देने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है फ्रेंड्स। ये आप ये छोटी छोटी चीज़ें आप अपने घर पर ही सही कर पाएंगे।
और ये देख लीजिए, ये पार्ट को जैसे इसमें लगा हुआ था, इस तरीके से मैं इसको सेट करके रख दूँगी एक साइड। और देख लीजिए, ऊपर से पहले से तो मैं इसको सीधा कर लूँगी और ऊपर से भी खोल करके अच्छे से इसकी सफ़ाई करेंगे। तो ये दो नट लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं जहाँ हम सिलाई करते हैं उस जगह पे। तो इन नट को अच्छे से पहले खोल लेंगे। और ये देख लीजिए, जैसे आप मार्केट में ले भी जाएँगे तो वो क्या करते हैं फ्रेंड्स, सिर्फ इसी तरीके से सफाई कर देते हैं और बस इस, और आपको लगता है कि मशीन में कुछ ज़्यादा ख़राबी हो गई तो देख सकते हैं कितना कचरा जमा हो गया है। इसी वजह से हमारी जो मशीन है ना थोड़ी अटक रही है और अच्छे से नहीं चल पा रही है। तो इसको अच्छे से पहले तो साफ़ कर देंगे इस कचड़े को, क्योंकि थोड़ा बहुत डस्ट रहता है ना कपड़े में तो ये नीचे जमा होता रहता है इस वजह से। ये देख लीजिए, आप कम से कम दो चार महीने में एक बार इस तरीके से सफाई कर दीजिएगा ताकि आपकी जो मशीन है और ऑयल डाल करके रख दीजिएगा। तो मैं सफाई के लिए जो अपन ब्रश करते हैं ना टूथब्रश, उसको ले कर के अच्छे से साफ़ कर दूँगी ताकि इसके अंदर पार्ट में जितनी भी गंदगी भरी पड़ी है ना वो अच्छे से साफ़ हो जाए। और ये देख लीजिए फ्रेंड्स, पूरा अच्छे से मैं सफाई कर दे रही हूँ। तो ये पार्ट में बिल्कुल भी अब गंदगी नहीं है, आप देख सकते हैं कितना गंदा पड़ा था ये। और इसी जगह पे अब मैं डाल दूँगी ऑयल, क्यों ऑयल तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नहीं हम इसको डालेंगे ऑयल को तो ये कटर कटर की आवाज़ भी करने लगेगी। इस वजह से थोड़ी सफाई करने के बाद आप ऑयल ज़रूर डालिएगा। जहाँ जहाँ पर ये घूम रही है वहाँ पे हम ऑयल को डाल देंगे। देखिए जिसके जो जो पार्ट इसमें जुड़े हुए हैं घूमने वाले, सब जगह पे हम तेल डालेंगे। देखिए, और थोड़ा सा ऐसे आगे पीछे घुमाते हुए ताकि इसमें तेल अच्छे से चला जाए और भर जाए और ये अच्छे एकदम स्मूथ तरीके से काम करने लगेगी। तो ये देख लीजिए फ्रेंड्स किस तरीके से मैं चला करके इसको इस तरीके से डालती जाऊंगी तेल को। और इसको अब हम अच्छे से नीचे रख देंगे। और ये देख लीजिए अब चला करके अभी भी थोड़ा टाइट है ये। अब इसको जैसे जैसे हम चलाते जाएंगे ना फ्रेंड्स, वैसे ये एकदम स्मूथ हो जाएगी और अच्छे से भी चलने लगेगी।
तो ये देख लीजिए, ये नीचे जो पार्ट लगा था ना, उसको अब हम लगा देंगे। सबसे पहले तो हम ऊपर वाला पार्ट अच्छे से इसमें कस देते हैं, उसके बाद ही नीचे का पार्ट लगाएँगे। तो जिस तरीके से कसा हुआ था ना, सेम उसी तरीके से हमें इसमें अच्छे से सेट कर देना है। और अब हम करेंगे नीचे के पार्ट को सेट। तो देख लीजिए किस तरीके से लगा हुआ था ये, इसको भी सेट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप वीडियो में देखेंगे ना उस तरीके से जैसे करेंगे तो आपका अच्छे से सेट हो जाएगा। तो ये देख लीजिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से इसको रख दिया है और इसकी जो नट हैं उनको अच्छे से लगा दूंगी और स्क्रू ड्राइवर से अच्छे से कस दूंगी। तो ये देख लीजिए, थोड़ी टाइट ये कर दीजिएगा ताकि ये ढीला ना पड़े, टाइट हाथों से थोड़ा। और ये देख लीजिए फ्रेंड्स, ये इस तरीके से हम दूसरे वाले को भी अच्छे से कस देंगे। तो ये देखिए, थोड़ा चला करके देख लीजिएगा ये अच्छे से सेट हुआ है या नहीं। अगर अच्छे से सेट नहीं होगा तो ये घूमेगा नहीं, ये ध्यान रखिएगा। और ये देख लीजिए, और ये जो ऊपर सिलाई वाली जो इसकी, इसको भी कस देंगे नट बोल्ट से, ये इस तरीके से। और अच्छे से इसको टाइट कर दीजिएगा ताकि ये ढीला ना पड़े बार बार। बस क्या था, बस इसकी गंदगी अच्छे से साफ़ हो चुकी है। और ये मशीन में हम जगह जगह ऑयल डाल देंगे, जहाँ जहाँ इसमें जगह ऑयल पड़ता है ना, इसमें होल्स दिए गए हैं। और ये जहाँ हम घुमाते हैं ना हाथ की जगह पे, उधर भी ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इसमें ऑयल ख़त्म हो जाए तो ये घूमना थोड़ा टाइट हो जाती है और घूमना भी बंद कर देती है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स किस तरीके से ये अच्छे से काम कर रही है। पहले की आप देख सकते हैं किस तरीके से अटक रही थी। तो फ्रेंड इस तरीके से आप अपने घर पर ही रिपेयर कर सकते हैं अपनी कैसी भी ख़राब मशीन हो। अगर फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसे ही आसान वीडियोस के लिए मेरे बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.